आलिया भट के घर के अंदर की पिच्चर्स आज सोशल मीडिया पर लीक हो गई एक मीडिया पोर्टल है जिसने आलिया भट को उस दौरान क्लिक किया जब वो अपने प्राइबिट स्पेस में थी और उस प्लैटफॉर्म ने आलिया भट की तस्वीरे अपने पोर्टल पर भी डाल दी जिसके बाद आलिया भट भड़क उठी और उन्होंने मुंबई पुलिस को भी इस पोर्टल के खिलाफ कंप्लेंड किया है आखिर आलिया भट के घर की तस्वीरे किसने ली, क्यों ली और क्यों मीडिया वाले आलिया भट के एरिया में पहुँचे इसका खुलासा हो चुका है और जो खुलासा हुआ है वो बवाल मचा देने वाला है क्योंकि आलिया भट की इन लिग्ड तस्वीरों के पीछे उनका अपना कोई है उनका परिवार का कोई है और उनके रिश्टे में है जी हाँ ये शक्स और कोई नहीं बलकि भट फैमिली के इमरान हाश्मी है इम्रान हाश्मी के कारण ही आलिया भट की ये तस्वीरे वाइरल हुई है रिपोर्ट्स के मुताबिक आलिया भट जिस एरिया में रहती है यानि कि बैंडरा पाली हिल में उस बिल्डिंग के सामने ही बिल्डिंग है जिसमें इम्रान हाश्मी रहते हैं इम्रान हाश्मी ने अपने घर पर मीडिया वालों को बुलाया था इम्रान हाश्मी की फिल्म सेलफी आने वाली है और उसी के चलते इम्रान हाश्मी के कुछ इंटर्व्यूस प्लैंड थे तो उन्होंने अपने घर पर ही इंटर्व्यूज रखे और इस दोरा मीडिया वाले उनके घर पहुँचे थे और जब मीडिया वाले उनके घर पहुँचे तो उन्होंने आलिया और अन्मीर की बिल्डिंग देखी कि किस तरह से मीडिया वाले उनके घर के अंदर तक जहांक रहे हैं उनके और उनके परिवार की पर्मिशन के बगैर कैर अब तो इस मुद्दे पर बहुत बड़ा बवाल खड़ा हो गया है मुंबई पुलिस बीच में आ चुकी है और मुंबई पुलिस ने आलिया को कॉल करके अपना स्टेटमेंट देने के लिए कहा है और ये भी कहा है कि आप कंप्लेंट कर सकती है पुलिस टेशन आकर और उस न्यूस पॉर्टल के खिलाफ आप F.I.R. दर्स करवा सकती है हाला कि आलिया ने पुलिस वालों को कहा है कि फिलाल उनकी P.I.R. टीम उस न्यूस पॉर्टल से बात कर रही है और क्या बात होती है उसके बाद ही आलिया डिसिशन लेगी कि पुलिस में कंप्लेंट करनी है या नहीं लेकिन हाँ उन्होंने सोशल मीडिया पर तो मुंबई पुलिस को टैग कर ही दिया था तो कुल मिलाकर आलिया की इस पूरी कहानी में हाथ है इमरान हाश्मी का हम सब जानते हैं कि इमरान हाश्मी आलिया भट के दूर के कहजन लगते हैं और इम्रान हाश्मी को इंडस्ट्री में लॉंच भी आलिया भट के पिता महेश भट नहीं किया था। अलाकि ये बात अलग है कि दोनों परिवारों के बीच अच्छी खासी दूरिया हैं क्योंकि जब आलिया भट की शादी हुई तब इम्रान हाश्मी दूर दूर तक नजर नहीं आये थे।